Asslam.o.Alaikum Everyone. तो आज की जो हमारी वीडियो है उसमें हम एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने जा रहे हैं, जो कि है कि किस तरीके से हम अपना लोगो चेंज कर सकते हैं वेबसाइट का और किस तरीके से हम अपनी वेबसाइट का टाइटल चेंज कर सकते हैं। तो लोगो जो हमारी वेबसाइट है, अगर हम ऊपर फ्रंट, ये जो हमारा पहला पार्ट होता है, अगर आप मेरे कर्सर को फॉलो करें तो इसको हेडर बोला जाता है और हेडर में हमारा लेफ्ट साइड पर जो लोगो है वो रहता है। समटाइम हेडर का डिज़ाइन डिफरेंट हो सकता है, मीन ये सेंटर में भी हो सकता है हमारा लोगो और यहाँ पर भी हो सकता है। अगर वेबसाइट जो है वो हम अरेबिक लैंग्वेज में बना रहे हैं या इस तरीके से कुछ हो तो वो इसका जो लेआउट है हेडर का वो चेंज हो सकता है। तो Site Title से क्या मुराद है, अगर आप सबसे टॉप पर देखें तो ऑटो जोन लिखा हुआ है। अगर मैं इस पर अपना कर्सर लेके जा रहा हूँ तो वो बता रहे हैं कि auto zone just another WordPress website. तो इस चीज़ को हम कैसे चेंज कर सकते हैं, तो आज की जो हमारी वीडियो है हम इस चीज़ को डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले ये हमारे पास जो लोगो की अगर हम बात करें तो हमारे पास सिंपल यहाँ पर एक टेक्स्ट लिखा हुआ है। तो मैं चाहता हूँ कि मेरा एक लोगो हो जो मेरा ब्रांड को रिप्रेजेंट कर रहा हो, तो मैं उसको यहाँ पर प्लेस करना चाह रहा हूँ। तो सबसे पहले जो हमें लोगो है वो एक बनाना पड़ेगा, या फिर हमें अगर हम किसी क्लाइंट के लिए वेबसाइट बना रहे हैं तो हमें लोगो बना बनाया मिलेगा, तो हमने जस्ट उसको प्लेस करना होगा। लेकिन हमारी कंडीशन में मैं आपको बताऊंगा कि लोगो की हम एडजस्टमेंट कैसे करेंगे और लोगो जो है वो हम खुद कैसे बना सकते हैं। तो एक वेबसाइट है हमारे पास Canva डॉट कॉम। तो अपने जीमेल के थ्रू आपने इसमें लॉगिन हो जाना है। तो आप यहाँ पर जो है अपने जो वीडियोस हैं वो क्रिएट कर सकते हैं, ज़रूरत नहीं पड़ेगी वेब डेवलपमेंट में। तो प्रेजेंटेशन हम बना सकते हैं, लोगो बना सकते हैं। तो लोगो पर अगर मैं क्लिक करूं तो हमारे पास कुछ ऐसा जो इंटरफेस है वो आने वाला है। तो यहाँ पर डिफरेंट इन्होंने लोगो की टेम्पलेट्स दे दी हैं, आप इनमें से कोई भी एक जो है वो यूज़ कर सकते हैं। तो मैं अभी जो यूज़ करने वाला हूँ वो ये, ये जो आर एच लिखा हुआ है, मैं अगर इस पर क्लिक करता हूँ तो ये हमारे इधर जो पेज है इस पर ये आ जाएगा। तो हम इसका जो कंटेंट है उसको चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं इस पर क्लिक करूं और यहाँ पर क्लिक करने के बाद अगर मैं डबल क्लिक करूं तो ये देखें मैं इसको एडिट कर पा रहा हूं। तो हम यहाँ पर कुछ भी लिख सकते हैं। तो बिना टाइम को वेस्ट किए मैं इसको जस्ट यहाँ से क्या करूँगा, डाउनलोड करूँगा और हमारी जो वेबसाइट है उस पर इसको इम्प्लीमेंट करने की ट्राई करते हैं। तो डाउनलोड करने के बाद अगर आप ध्यान से देखें तो इसका जो बैकग्राउंड है ना वो स्किन पिंक कलर का है। तो हमारी जो वेबसाइट है उसमें अगर हमारा हेडर का बैकग्राउंड देखें तो वो वाइट है, तो ये अच्छा नहीं लगने वाला। तो समटाइम क्लाइंट या कस्टमर जो हमारा होता है वो भी हमें लोगो ऐसा प्रोवाइड करता है जिसका बैकग्राउंड जो होता है वो रिमूव नहीं होता या ट्रांसपेरेंट नहीं होता, तो वो हमें करना पड़ता है। तो वो हम कैसे करेंगे, एक वेबसाइट है remove B G, remove dot B G. तो इस वेबसाइट पर आप सिंपल जाकर आपके पास जो भी लोगो है या आप किसी भी इमेज का या किसी भी चीज़ का आप जो बैकग्राउंड है वो ट्रांसपेरेंट करना चाह रहे हैं तो इजीली इस वेबसाइट विद ये जो वेबसाइट है इसको आप विजिट करके इजीली उसका जो बैकग्राउंड है उसको रिमूव कर सकते हैं। तो हमारे पास जो अभी वेबसाइट का जो इंटरफेस है वो कुछ इस तरीके से, यहाँ पर आपको अपलोड का एक बटन नज़र आ रहा होगा। आपने जस्ट इस पर क्लिक करना है, या तो आप क्लिक करके इमेज ला सकते हैं या आप drop down drag and drop करके ला सकते हैं। तो मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करके कहीं पर भी लाकर छोड़ूंगा तो ये जो इमेज है मेरी ये प्लेस होने वाली है उस वेबसाइट में। तो अभी ये क्या करेगी, यहाँ पर आप अगर देखें तो इसने बैकग्राउंड रिमूव कर दिया है। तो हम सिंपली मैं इसको यहाँ से क्या कर सकता हूँ, डाउनलोड कर सकता हूँ। अब मेरे पास ये ट्रांसपेरेंट फॉर्म में मौजूद है। तो अभी हम क्या करेंगे, अभी हम इसको अपनी जो वेबसाइट है उसमें प्लेस करेंगे। तो चलें देखते हैं। तो सबसे पहले हमें आना है अपना जो WordPress का डैशबोर्ड है उसमें। डैशबोर्ड में आने के बाद I hope बहुत सी चीज़ें हमने कवर कर ली हैं WordPress ट्यूटोरियल में। तो आ, कुछ ऑप्शन से आप फेमिलियर हो गए होंगे, जैसे ये पोस्ट हो गया, पेजेस, कमेंट्स और अपीयरेंस में भी हमने काफ़ी कुछ देख लिया है, जैसे कि थीम्स और देख लिया, विजिट देख लिया है, मेन्यू देख लिया है। तो अब हम आज जाएंगे कस्टमाइज़ के ऑप्शन में। अपीयरेंस के अंदर कस्टमाइज़ है, इसको मैं ओपन कर लेता हूँ, क्योंकि कस्टमाइज़ वो एक ऐसी जगह है जहाँ पर थीम की हम हर एक चीज़ जो है वो उसको क्या कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं। तो चलें यहाँ पर आ, हमारे पास कुछ इस तरीके से जो है एक साइड पर थीम के ऑप्शंस आ गए हैं और एक साइड पर हमारी जो वेबसाइट है वो लोड हो जाएगी। तो समटाइम ये थोड़ा सा टाइम ले लेता है लोडिंग पे, तो थीम पे डिपेंड करता है वो कितना आ, मतलब कि जल्दी जो है वो आपको लोड करके देता है। तो अभी हम, मैंने बताया कि हम बात करेंगे हेडर के बारे में। तो ये हमारा लोगो है। अगर हम, मैं इस पर कर्सर करूं तो यहाँ पर पेंसिल का बटन है, तो अगर मैं इस पर क्लिक करूं तो मैं डायरेक्ट लोगो चेंज वाले ऑप्शन पे चला जाऊंगा, सिलेक्ट अ लोगो। लेकिन आ, हम देखेंगे कि अगर ये मुझे पेंसिल नहीं मिलती तो फिर मैं कैसे एक्सेस करूंगा इस चीज़ को। तो सबसे पहले आपने देखना है कि ये कौन सा पार्ट है, हमारा हेडर पार्ट है। आपने हेडर बिल्डर में जाना है, उसके बाद आपको मिलेगा Site Title एंड logo, और सेकंड है प्राइमरी मेन्यू। प्राइमरी मेन्यू जो कैसे सेट करना है वो हम ऑलरेडी देख चुके हैं। तो अभी हम सिर्फ बात कर रहे हैं Site Title एंड logo. इस पर अगर मैं क्लिक करूं तो क्या आएगा हमारे पास, लोगो सेट करने का ऑप्शन आ गया। तो इस पर मैं क्लिक करता हूं और यहाँ पर मैं अपलोड फाइल्स पे गया, सिलेक्ट सिलेक्ट फाइल करूंगा, मेरा जो डेस्कटॉप है उसमें मैंने अपना जो लोगो है उसको करा है डाउनलोड। यहाँ पर मैं इसको क्लिक करके ओपन करता हूँ और इसके बाद ये हमारी जो वेबसाइट है उस पर क्या हो जाएगा, अपलोड हो जाएगा। तो यहाँ पर एक ऑप्शन आता है कि हम अपना जो लोगो है उसको क्रॉप कर सकते हैं। तो नॉट रिकमेंडेड है, आप क्रॉप ना करें। तो क्या ऑप्शन है आपके पास, आप स्पिक स्किप क्रॉपिंग कर सकते हैं या क्रॉप कर सकते हैं। मैं हमेशा स्किप करता हूँ इसे क्योंकि वो हमारा जो लोगो है उसको बिना स्किप किए ही ले आए। तो यहाँ पर जो हमारे पास एट द टाइम जो अगर लोगो को आप देखें तो उसकी विड्थ जो है वो आप चेक करें कि कितना बड़ा आ रहा है। तो हमारी वेबसाइट पर हम इतना बड़ा लोगो तो डेफिनेटली शो नहीं करवाने वाले। तो अगर हम नीचे ऑप्शन देखें तो हमें ऑप्शन मिलता है लोगो विड्थ। तो इसकी जो विड्थ है उसको हम क्या कर देंगे, छोटा कर देंगे और वहां पर ले आएंगे जहां पर ये हमारी वेबसाइट को सूट करे। तो आई थिंक ये सही जगह है जहां पर मैंने अभी इसको रख लिया है। तो सेकंड हमारे पास जो टाइटल है ना वो मैं यहाँ पर डिस्प्ले नहीं करवाना चाह रहा क्योंकि ये बहुत ही बुरा लग रहा है। तो यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है डिस्प्ले Site Title, तो मैं इस पर अगर क्लिक करता हूँ तो हमारा जो Site Title है वो ख़त्म हो जाएगा। तो ऑलमोस्ट हमारा जो लोगो है वो प्लेस हो चुका है। ये करने के बाद आपने जस्ट क्या करना है, पब्लिश पे क्लिक करना है। लेकिन उसके बाद उससे पहले एक और चीज़ है उसको हम देखते हैं। यहाँ पर है डिस्प्ले Site Tagline. तो यहाँ पर अगर हम क्लिक करते हैं तो हमारा जो टैग लाइन है ना, just a new WordPress website, अगर मैं हमारे पेज पे होवर करता हूँ तो यहाँ पे भी नज़र आ रही है कि just an other WordPress site. तो इसको आ, हमने हमेशा क्या करना है, डिसेबल ही रखना है, या फिर अपने ब्रांड का अगर कोई अच्छा सी एक टैग लाइन है तो आप उसको चूज़ कर सकते हैं। नीचे एक ऑप्शन है Site Icon का, तो ये कौन सा आइकन है भाई? ये आइकन वो वाला है जो एट द टाइम आपको ऊपर शो हो रहा है। यहाँ पे ऑटोजोन के साथ में जो आइकन है, जैसे अगर हम Canva में हैं तो आप सी देख सकते हैं, ये Canva का लोगो है। तो हम क्या करेंगे, सिलेक्ट आइकन पे क्लिक करेंगे, सिलेक्ट आइकन कर लेते हैं और इसका जो साइज़ है वो छोटा होने वाला है। तो मैं एट द टाइम जो है हमारा आ, क्या नाम नहीं आ रहा इसका, हमारा जो लोगो है हम उसी को रख लेते हैं। तो अभी इसको हम क्रॉप करेंगे क्योंकि हम इतना बड़ा लोगो वहां पर डिस्प्ले नहीं करवाना चाह रहे। तो अभी ये खुद ब खुद ही इसे एक सही पोजीशन में ले आएगा। क्रॉप इमेज करेंगे और क्रॉप इमेज करने के बाद ये देखें आप ऊपर तो हमारा वो लग चुका है। उसके बाद हमने जस्ट इसको पब्लिश करना है। तो इसके बाद हम जो सेकंड चीज़ है वो देखने वाले हैं कि किस तरीके से हम अपना Site Title को चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल हमारा कोई भी हमारी वेबसाइट पे विजिट करता है तो सबसे पहले जो ऊपर उसे शो होने वाला है ऑटोजोन और आगे कुछ टेक्स्ट लिखा होगा।
जैसे हम टैग लाइन बोलते हैं, जैसे AutoZone just another WordPress website, तो इसको हम कैसे चेंज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, हमारा सेटिंग्स में आने के बाद हमें जाना है सिंपल हमारा जो जनरल है उसमें। तो जनरल का ऑप्शन के बारे में भी आज बात कर ही लेते हैं। तो इसमें हम देखेंगे कि किस तरीके से हम जो सारी चीज़ें हैं उसको मैनेज करते हैं। तो साइट का टाइटल आपको फ्रंट पर नज़र आ रहा होगा, Site Title ऑटो जोन, तो आप यहाँ से इसको चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं इसको रख लेता हूँ माई, और मैं स्टोर का नाम दे देता हूँ माई स्टोर, और उसके बाद हमारे पास टैग लाइन है, वहाँ पर लिखा हमेशा बाय डिफ़ॉल्ट लिखा होता है जस्ट अनदर WordPress वेबसाइट, लेकिन अगर आपका कोई स्लोगन है तो आप स्लोगन जो है वो वहाँ पर प्लेस कर सकते हैं। उसके बाद वेबसाइट यूआरएल है, इसे नहीं छेड़ना, और साइट एड्रेस है इसे भी नहीं छेड़ना। और यहाँ पर हमारा एडमिनिस्ट्रेट एडमिनिस्ट्रेटर ईमेल एड्रेस होता है, मतलब कि उस बंदे का ईमेल एड्रेस है ये जिसने इस वेबसाइट को क्रिएट करा है। तो हम इसको भी चेंज कर सकते हैं, लेकिन जब भी हम इसको चेंज करेंगे तो पहले एक ईमेल जो है वो एक जो न्यू एड्रेस है उस पर एक शूट करी जाएगी, उस ईमेल को भेजा जाएगा, तो वो वहाँ से कंफर्म करेगा, फिर ये चेंज होगी, अदरवाइज ये सिंपली ऐसे चेंज नहीं होती। मेंबरशिप एनीवन कैन रजिस्टर, इसको अभी अनटिक ही रहने दे, बाद में इस पर हम बात करेंगे। और बाकी जो भी चीज़ें हैं अभी आ, आ, अभी के टाइम के लिए हम इनको डिस्कस नहीं करते, क्योंकि ये चीज़ें जो हैं ये हमारे जो आगे नेक्स्ट आने वाले जो वीडियोस होंगी उनमें हम इनको साथ साथ कवर कर लेंगे। तो सेव चेंजेस पर हम क्लिक करेंगे, तो अब अगर सेव करने के बाद मैं अपनी वेबसाइट पर जाऊं और यहाँ पर आकर रिफ्रेश करूं, हमारा लोगो चेंज होगा और दूसरा हमारा जो टाइटल है वो चेंज होगा। तो लोगो हमें नज़र आ रहा है और हमारा स्टोर टाइटल नज़र आ रहा है। तो आई होप कि लोगो कैसे चेंज करना है और Site Title कैसे चेंज करना है ये आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। तो अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो काइंडली लाइक कर दें और अपने फ्रेंड्स के साथ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। हमारी जो नेक्स्ट वीडियोज़ हैं वो बहुत ही इंशाल्लाह डे बाई डे वो आने वाली हैं। तो हम जल्द ही इस ट्यूटोरियल को जो है वो फिनिश करके एक एडवांस लेवल पर लेकर जाएंगे। तो अपना और अपने घर वालों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अपनी दुआओं में याद रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।